हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? सर्दी का मौसम है और आजकल गाजर, मूली, अदरक बहुत है मार्केट में, तो मैंने सोचा क्यों ना झटपट हम भी एक अचार बनाएँ। तो आज मैंने गाजर, मूली, अदरक और हरी मिर्च से एक इंस्टेंट अचार बनाया है, जिसे ना घंटों धूप में रखने की, हफ्तों तक धूप में रखने की टेंशन है और बस झटपट बनकर तुरंत ही खा सकते हैं। तो मैंने क्या किया है, गाजर मूली को अच्छे से काट कर धुलकर अच्छे से थोड़ी देर के लिए धूप में सुखा लिया है। और देखिए ये बिल्कुल अच्छे से सूख गई है, इनमें ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है। इस टाइम पर देखिए आप इनको इसी शेप में काटना है। और अभी हम क्या करेंगे, मैंने साथ में थोड़ी हरी मिर्च लिए हैं, सात से आठ हरी मिर्च हैं और कुछ अदरक के टुकड़े हैं, इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इनको भी अच्छे से धुलकर साफ़ कर लिया था और थोड़ा सुखा लिया है। मेन बात यह है कि इसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए ज़्यादा। साथ ही में हम कुछ स्पाइसेस तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने राई लिया है, दो चम्मच राई लिया है मैंने। और अभी हम कढ़ाई रखेंगे गैस पर और थोड़ा सा जो स्पाइसेस लिए हैं, धनिया, सौंफ, इनको भी मैंने थोड़ा रोस्ट कर लेना है। मेथी लिया है, अजवाइन लिया है, पाँच से छः काली मिर्च और लौंग लिए हैं। इनको हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है क्योंकि हल्की सी सीलन होती है स्पाइसेस में, रोस्ट करेंगे तो वो अच्छे से ग्राइंड हो जाएँगे। अभी हमें इनको दो से तीन मिनट हल्की फ्लेम पर बिल्कुल रोस्ट कर लेना है। चलाते हुए इनको अच्छे से, जैसे ही इनमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो ये समझ लीजिए कि स्पाइसेस हमारे भुन चुके हैं अच्छे से। राई को मैं नहीं रोस्ट कर रही हूँ क्योंकि राई मैंने पहले से रोस्ट करके रखा हुआ है। बस उसको हम जिस टाइम ग्राइंड करेंगे इन स्पाइसेस को इनके साथ ही ग्राइंड कर लेंगे। अभी देखिए आप, हम हाथ से थोड़ा सा इसको क्रश करेंगे तो समझ लीजिए कि ये हो चुके हैं अच्छे से रोस्ट। अभी बस इस टाइम पर हम क्या करेंगे, इनको थोड़ा सा ठंडा करेंगे और मिक्सचर के जार में डालेंगे और इनको अच्छे से बारीक ग्राइंड कर लेंगे। देखिए आप, अभी हम इनको ग्राइंड कर लेते हैं बारीक बिल्कुल। ये देखिए हमारे स्पाइसेस ग्राइंड हो चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, हमने कढ़ाई लिया है और उसमें दो बड़े चम्मच तेल डाला है। बहुत ही कम तेल में आज हम इस अचार को बनाएँगे। दो बड़े चम्मच तेल डाला है और इसको पहले मैंने हाई फ्लेम पर बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है तेल को और अभी हमने इसको मीडियम फ्लेम बंद कर दिया है गैस को और ठंडा कर लिया है। अभी ज़्यादा गर्म नहीं है। देखिए मैंने इसमें हींग डाला है और अभी आधा चम्मच हींग डाला है और जो हमने ये स्पाइसेस अभी ग्राइंड किए हैं उनको भी हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। अब देखिए आप यहाँ हम आइडिया लगा सकते हैं कि तेल हमारा गर्म नहीं है। अभी हम इसमें मैंने दो चम्मच पिसी मिर्च डाली है, लाल मिर्च, हल्दी डालेंगे वन टेबल स्पून के लगभग। और अभी हम इसमें सॉल्ट डालेंगे। तो सॉल्ट मैंने हल्का मूली में भी डाला था जब उनको सुखाया था, तो two and half table spoon मैंने सॉल्ट डाला है। और बस अभी हम इस मिक्सचर, इसको जो स्पाइसेस हैं और ये हल्दी, नमक, मिर्च डाले हैं, इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमें थोड़ा सा मूली गाजर को अच्छे से थोड़ा सुखा लेना है, उनमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। इससे क्या होगा कि अचार हमारा जल्दी ख़राब नहीं होगा और महीनों तक अच्छे से चल जाएगा। अभी जो हमने जो मूली और गाजर, हरी मिर्च, अदरक काटे हैं, उनको भी हम अचार में मिलाएँगे, इस स्पाइसेस में मिलाएँगे और बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी को। चला देंगे। अभी हमने गैस की फ्लेम ऑफ़ किया हुआ है। बस तेल उतना गर्म है कि ये जो स्पाइसेस हैं और वेजिटेबल्स जो हमने लिए हैं अच्छे से उसमें मिक्स हो जाएँगे। ज़्यादा तेज़ ते, तेल हमें गर्म करके फिर ठंडा करना है। उससे क्या होगा कि जो तेल की स्मेल होती है वो भी निकल जाएगी और जो ये हमारे स्पाइसेस है वो अच्छे से भुन भी जाएँगे। बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म करेंगे तो एकदम से ये सब जल जाएँगे। देखिए बस अभी हमारा अचार बिल्कुल तैयार है। इसको अच्छे से हम सभी मसालों में मिक्स करेंगे और एक इंपॉर्टेंट जो सामान मैंने डाला है ये है आमचूर पाउडर। इससे क्या होगा कि अचार में थोड़ा खट्टापन आएगा और ये प्रिजर्वेटिव का काम भी करेगा। इससे अचार ख़राब भी नहीं होगा। इसको हम महीनों तक ऐसे ही खा सकते हैं और खाने में बहुत स्वाद भी लगेगा। खट्टापन आएगा तो वो अपने आप ही बहुत टेस्टी लगेगा। बस अभी हम क्या करेंगे, इनको जार में भरकर और रख देंगे। आप चाहे तो इसको धूप में रखें, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। अभी हमारा अचार बिल्कुल तुरंत खाने के लिए तैयार है। बहुत ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। पराठों के साथ, भटूरों के साथ, किसी भी खाने में, किसी भी चीज़ के साथ हम इसको ट्राई कर सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है खाने में ये। आप भी ट्राई कीजिए इसको और बताइए कैसा लगा आपको हमारा वेजिटेबल्स का अचार। Thank you so much.